जादुई मास्क। एक समय की बात है, एक खुशहाल राज्य में जहाँ एक अच्छे दिल का राजा राज करता था, वहाँ कोई था जो इतना खुश नहीं था।
नहीं,
बेटा, झुंझुना तो तुम्हारा पसंदीदा है।
सोने का झुंझुना, सोने का। वाह!
इसके लिए सोने का एक और झुंझुना लेकर आओ, जाओ।
वाह!
ये था राजकुमार डैलन। जब वो छोटा था तब से उसकी हर बात और ख्वाहिश को पूरा किया जाता।
हम्म, मुझे बड़े घुड़सवारी वाले जूते दो।
पर राजकुमार, उनका तंग रहना जरूरी है क्योंकि आ, आ, जी राजकुमार।
क्या? वाह, ये तो कमाल के हैं।
बढ़िया है।
हाँ जानता हूँ।
घुड़सवारी का अभ्यास पहले तो बिल्कुल सही जा रहा था, पर
हाँ, ओ,
राजकुमार, क्या हुआ?
आ, ये जूते ये जूते इशारा करने के लिए बहुत बड़े हैं। ये सब उस मोची की गलती है।
आ,
डैलन को कभी अपनी गलती का एहसास नहीं होता था। हमेशा चिड़चिड़ा रहने की वजह से उसका चेहरा हमेशा उखड़ा उखड़ा रहता था। एक दिन राज्य के सबसे प्यारे शासक का देहांत हो गया और जैसे ही डैलन ने पद संभाला, राज्य धीरे धीरे बर्बादी की ओर बढ़ने लगा।
महाराज, अस्पतालों को और पैसों की जरूरत है।
मुझे क्यों परेशान कर रहे हो? मुझे युद्ध के लिए जाना है।
फिर से? पर अस्पतालों को तो।
ठीक है, ये लो, जाओ।
एक शाम डैलन और उसके सिपाही एक दूसरे राज्य के पास से गुजर रहे थे।
ये तो एक त्योहार है।
क्या हम कुछ देर के लिए देखें?
जो करना है करो, मुझे आराम करना है।
त्योहार बहुत जोर शोर से मनाया जा रहा था। लोग नाच रहे थे, गाने की धुन पर गुनगुना रहे थे। डैलन खामोशी से उन लोगों को देख रहा था। <laughs> ये who who, who, ये who who.
वो कौन है? हम्म? ओ, वो राजकुमारी वायोला है। वो सबसे प्यारी लड़की के नाम से बहुत चर्चित है।
पर हम उनकी ख्याति से परिचित हैं।
उसकी रेप्यूटेशन? वो आम लोगों के साथ बहुत घुलती मिलती है महाराज। देखो वो कैसे लोगों के साथ नाच रही है। तो इससे क्या फर्क पड़ता है?
शाही परिवार इसकी अनुमति नहीं देता है, हमने तो ऐसा ही सुना है।
<laughs> यहाँ आइए, आइए, ये पी लीजिए।
चलो चलते हैं।
डैलन चुपचाप अपने घर लौटा। उसके ख्यालों में बस वायोला ही छाई हुई थी। महल पहुंचने पर वो सीधा शाही सलाहकार के पास गया।
मैं शादी करना चाहता हूँ।
क्या?
मैंने कुछ दिन पहले एक राजकुमारी को देखा, वायोला। वो सचमुच बहुत सुंदर है और वो जिस तरह से नाच रही थी, उफ।
वायोला?
देखते हैं वो मुझे अपनाती है या नहीं। बग्गी तैयार करो जल्दी।
डैलन के आदेश हमेशा तुरंत पूरे किए जाते थे। जल्द ही उसकी बग्घी तैयार हो गई, उपहारों को बांध दिया गया और उसने सबसे सुंदर कपड़े पहने थे।
कैसा लग रहा हूं मैं?
बहुत बहुत बढ़िया महाराज।
इसका फैसला तो मैं खुद ही करूंगा। अरे वाह, राजकुमारी वायोला तो मुझे देखते ही पागल हो जाएगी।
उसने वायोला के बारे में सोचा, उसकी आंखें और मुस्कुराता हुआ चेहरा, और फिर अचानक उसने खुद के चेहरे को देखा।
मेरा चेहरा इतना उदास लग रहा है, तुम्हें क्या लगता है?
हम्म, अरे नहीं सर, आपका चेहरा तो बहुत ही चमक रहा है।
डैलन ने हंसने की कोशिश की पर नहीं कर पाया।
हम्म हम्म हम्म।
राजा हताश हो गया। उसने कभी ध्यान ही नहीं दिया कि उसका चेहरा कितना उदास लग रहा है।
मुझे तुरंत हरलो से मिलना होगा। अब वही कुछ कर सकता है।
हरलो उस राज्य का जादूगर था। वो पुराने राजा का अच्छा दोस्त था और अब वो घने जंगल के अंदर रहता था।
हरलो, हरलो,
मैं बूढ़ा जरूर हूँ, बहरा नहीं हूँ।
मुझे तुरंत कुछ चाहिए।
क्या कभी जिंदगी में हंसोगे नहीं? मैं तो भूल ही गया, तुम नहीं हंस सकते, इसलिए तुम यहाँ आए हो। <laughs>
हम्म, तुम्हें कैसे पता?
मैं एक जादूगर हूँ बेटा, और कैसे? मैंने तुम्हारे पिता से कहा था एक दिन ऐसा ही होगा, पर उन्होंने मेरी बात नहीं मानी, और देखो मुझे क्या करना पड़ रहा है।
तुम बहुत बुरे हो,
और तुम बहुत खड़ूस हो। अब हम्म, मैं तुम्हारे शरीर में कुछ बदलाव नहीं कर सकता हूँ।
पर तुम तो एक जादूगर हो।
एक बूढ़ा जादूगर। हम्म, मैं तुम्हारे लिए एक मास्क बना सकता हूँ जो तुम्हारे चेहरे पर रौनक ले आए।
ये तुम क्या आ, क्या करना चाह रहे हो?
हम्म, मैं तुम्हारे चेहरे का माप ले रहा था। आ, वैसे देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। हम्म, अरे देखो, सुंदर है ना?
देखने से तो लगता नहीं।
हाँ, ये मास्क एक जादुई मास्क है। ये तुम्हारे चेहरे पर एकदम सही बैठेगा और तुम दुनिया के सबसे सुंदर इंसान बन जाओगे।
सच?
लेकिन कुछ नियम है, जितना हो सके तुम्हें सबके साथ अच्छे से पेश आना होगा। गुस्से से बात नहीं करना है, उससे ये मास्क चूर चूर हो जाएगा।
इतना सब मुझसे नहीं होगा।
तुम्हें वो राजकुमारी चाहिए कि नहीं?
ठीक है, मैं करूंगा।
बढ़िया, तो ये लो।
मास्क ने डैलिन को एक दुखी इंसान से एक सज्जन इंसान में बदल दिया था।
वाह, तुमने कर दिया। ये रहा तुम्हारा इनाम।
शुक्रिया। अब राजकुमारी के पास जाओ और मेरी सलाह पर कायम रहना। बहुत परेशान कर दिया। हाँ।
बस हर वक्त बड़बड़ बड़बड़ करता रहता है ये। हाँ।
जल्द ही राजा वायोला के राज्य में गया, जबकि वायोला बहुत परेशान लग रही थी। मुझे एक बात समझ नहीं आ रही, तुम मुझसे प्यार करते हो और शादी करना चाहते हो, पर तुम ये भी चाहते हो कि मैं खुद को बदल दूं?
मैं बता दूं, अगर आप मुझसे शादी करेंगी तो आप आम लोगों से नहीं मिल सकती। ये सब आपको बिल्कुल भी शोभा नहीं देता राजकुमारी।
ये बात है। सिपाहियों!
क्या मैं इसे हाँ समझूं या ना? राजकुमारी,
हाँ, सब एक जैसे हैं। लोगों के साथ घुलने मिलने में क्या बुराई है? वो मेरे ही तो लोग हैं, मुझे उनका ख्याल तो रखना ही होगा। वो बंदा बहुत ही बदतमीज था महारानी। एम्बर, क्या जो मैं कर रही हूँ वो गलत है? बिल्कुल भी नहीं। आपके दयालु और खुले मन की वजह से इस राज्य के सभी लोग खुश और सुखी हैं। खुद पर संदेह मत कीजिए। हम्म, thank you amber. वो दोनों बाहर टहलने के लिए गए और राजकुमारी सीधा डैलिन से टकराई। आउच! माफ करना, मैंने देखा नहीं।
राजकुमारी, क्या आप ठीक हैं?
हाँ, मैं ठीक हूँ, पर ये कौन है?
ये राजा डेलन हैं। ये यहाँ आए हैं।
बोलो।
ये जानने के लिए कि क्या तुम मुझे अपना पति स्वीकार करोगी?
अरे यार, एक और आ गया।
देखो, मैंने कुछ दिन पहले तुम्हें लोगों के साथ नाचते गाते देखा था और तब से
ये भी वैसा ही होगा।
तुम कमाल की थी। उस दिन के बाद से मेरा दिल तुम पर आ गया है।
वायोला हैरान रह गई। आज तक किसी ने भी उसके साथ इस तरह बात नहीं की थी। मुझे ये वाला पसंद है रानी साहिबा। ठीक है, मैं इस बारे में सोचूंगी। मेरे साथ टहलने चलो। दोनों ने घंटों बातें की। डैलिन हैरान रह गया कि वायोला के आसपास वो कितना बदला बदला सा रहता था। वो खुश हुआ। जहाँ कहीं भी वो गए, सब लोग वायोला को बहुत पसंद करते थे।
ए, जरा संभल,
गुस्से से बात नहीं करना है, वरना मास्क चूर चूर हो जाएगा।
जरा संभल कर, तुम्हें चोट लग सकती थी बेटा।
हम्म, तुम अपनी प्रजा की अच्छे से देखभाल करते होगे। मैं मिलने जरूर आऊंगी।
आ, जरूर, आ, कभी भी।
शाम होते ही दोनों ने एक बार फिर डैलन के राज्य में मिलने का फैसला किया। डैलन परेशान होकर घर गया।
हे भगवान, महल पहुंचते ही मुझे चीजों को ठीक करना होगा।
लोग हैरान रह गए ये देखकर कि अब डैलन उनकी तरफ मुस्कुराते हुए देखता था और अपने राज्य की मरम्मत करने लगा था। राजा का बर्ताव बदलने लगा है।
बहुत बढ़िया।
फसलों को अच्छे खाद की जरूरत है।
अगर राजा किसी तरह। हाँ?
राजा ने सभी मेहनती किसानों के लिए ये छोटा सा उपहार भेजा है। सभी दुकानों की हालत खराब है, हमें लोगों के लिए नई दुकानें बनानी होंगी।
जी बिल्कुल महाराज।
वैसे लोग इस उदारता से काफी चौंक गए थे, लेकिन उन्हें राजा का बदला हुआ रूप अच्छा लग रहा था। तो जब वायोला राज्य में आई, लोग मुस्कुराते हुए दिख रहे थे। लोग तुम्हारी बहुत ही जय जयकार कर रहे थे। यहाँ पर बहुत खुशी है। डैलन ने वायोला को लोगों से मिलवाया। वो आसानी से लोगों के साथ घुल मिल रही थी और लोग भी उसे बहुत पसंद करने लगे। जैसे जैसे हफ्ते गुजरने लगे, डैलन ने वायोला से काफी कुछ सीखा। उसकी दयालुता का असर उस पर भी होने लगा था और उसे डैलन का निस्वार्थ और कोमल स्वभाव बहुत पसंद आया। उन्होंने शादी करने का फैसला किया। डैलन, मैं बहुत खुश हूँ कि तुमसे मिली। तुम कितने सच्चे, ईमानदार और दयालु हो।
हाँ, मैं भी तुमसे मिलकर बहुत खुश हूँ।
पर जैसे ही तैयारियां शुरू होने लगी, डैलन परेशान रहने लगा। उसे लग रहा था कि वो उसे धोखा दे रहा है।
ये सब ठीक नहीं हो रहा, मुझे जल्द से जल्द हर्लो से मिलना होगा।
तो वो घोड़े पर सवार होकर हर्लो से मिलने गया।
हम्म, ओह महाराज, एक मिनट, क्या आपने खटकाया?
हर्लो, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, प्लीज।
प्लीज? तुम बदल चुके हो, तुम्हें क्या चाहिए?
मैं मैं चाहता हूं कि तुम ये मास्क निकाल दो।
क्या? पर फिर तो राजकुमारी चेहरे को वो तो देख लेगी।
कोई बात नहीं, मैं उससे और झूठ नहीं बोल सकता अब।
डैलन की ईमानदारी देखकर हर्लो हैरान रह गया।
ठीक है। आ, ओहो।
क्या ये इतना बुरा है? ठीक है, कोई बात नहीं। मेरी मदद करने के लिए शुक्रिया हर्लो।
डैलन मुंह लटकाकर वापस लौटा। डैलन, हम्म, क्या तुमने अपने चेहरे के साथ कुछ किया है क्या? तुम कमाल के लग रहे हो।
क्या तुमने क्या कहा?
डैलन ने आईने में अपना चेहरा देखा। जरा भी चिड़चिड़ापन नहीं दिखाई दे रहा था। उसका चेहरा मास्क के बिना ज्यादा अच्छा लग रहा था। क्या बात है?
हाँ, वायोला, मुझे तुम्हें सच बताना है।
डैलन ने वायोला को सब कुछ बताया जो भी उसने किया। डैलन, तुम जैसे पहले थे मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो तुम अब हो वही मेरे लिए मायने रखता है। पर मुझे सच बताने के लिए शुक्रिया।
तो तुम अब भी मुझसे शादी करना चाहोगी?
<laughs> हाँ हाँ बिल्कुल बुद्धू। और इस तरह दोनों की शादी हो गई। उन्होंने अपने राज्य को अच्छे से संभाला क्योंकि सब लोग काफी खुश थे। चाहे आपका प्यार कैसा भी हो, वो तभी सच्चा है अगर आप ईमानदार हो। और कभी भी अपनी कमियों को मत छुपाना। उन्हें अपना लो क्योंकि वो आपके ही अस्तित्व का हिस्सा है।